नमस्कार मित्रों, आप सबका स्वागत है chitwan live learning पर। आज B.Ed सेकंड ईयर का पेपर नंबर 8 की यूनिट थर्ड स्टार्ट होने वाली है। पेपर नंबर 8 कौन सा है आप देख रहे हैं, गांधीजी की नई तालीम। ये नया पेपर है। यूनिट थर्ड के अंदर सामुदायिक सहभागिता जो इसका मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, इसमें हमारा लेक्चर नंबर ये 4 है। इससे पहले भी हमारे 3 लेक्चर हो चुके हैं इस बुक से रिलेटेड। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वे वीडियो भी ज़रूर देख लें, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। ठीक है, और इसके अलावा कहना चाहूँगी कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको समय से होती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए थर्ड यूनिट के अंदर क्या-क्या है। थर्ड यूनिट के अंदर मैं आपको बता देती हूँ, सामुदायिक सहभागिता के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, विद्यालय, परिवार और सामुदायिक साझेदारी। उसके बाद सेकंड टॉपिक आ जाएगा आपका शिक्षा एवं साक्षरता के विकास के लिए सरकारी कार्यक्रम, कौन-कौन से कार्यक्रम हैं। नेक्स्ट आ जाएगा विद्यालय प्रबंध समितियां, अध्यापक एवं प्रधान अध्यापकों की सामुदायिक सहभागिता में भूमिका। उसके बाद फोर्थ पॉइंट होगा आपका विद्यालय गतिविधियों में अभिभावक सहभाग अभिभावक सहभागिता। तो ये चारों पॉइंट जो है हमारे थर्ड यूनिट के अंदर आते हैं। आज हम जो है मेन मेन पॉइंट इंपॉर्टेंट जो है पॉइंट वो क्लियर करेंगे। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं इस यूनिट के अंदर। इस यूनिट के अंदर आज हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले हम पढ़ेंगे समुदाय, क्योंकि सामुदायिक सह-, सहभागिता को समझने के लिए समुदाय को समझना बहुत ज़रूरी है और यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। उसके बाद इसकी परिभाषाएं देखेंगे, सह-, सहभागिता क्या होती है, सामुदायिक सहभागिता किसे कहते हैं ये हम देखेंगे। उसके बाद कार्य शिक्षा के संदर्भ में समुदाय की भूमिका क्या होती है और समुदाय में सीखने के क्या उद्देश्य बनते हैं। ये सारे पॉइंट अब आज हम इस video ke andar कवर करने वाले हैं। सबसे पहले है समुदाय का अर्थ, यानी समुदाय का मीनिंग क्या है, क्या होता है समुदाय। ये समुदाय शब्द अंग्रेजी भाषा के कम्युनिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। ठीक है, क्वेश्चन एग्जाम में अपने आप आप क्वेश्चन बनाते हुए चलें कि किस तरीके से पूछा जाएगा कि समुदाय शब्द कौन सी भाषा का शब्द है, यानी कि अंग्रेजी भाषा का कम्युनिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। और जो लेटिन भाषा में ये शब्द बना है, जो कि लेटिन भाषा के कोम तथा म्यूनिस शब्दों से मिलकर बना है। तो कौन सी भाषा के शब्दों से मिलकर बना है? ये लेटिन भाषा के शब्दों से मिलकर बना है। और जो कम्युनिटी है यानी कि कोम और म्यूनिस, ये लेटिन भाषा का शब्द है जिससे कम्युनिटी बना है। लेटिन में कोम शब्द का अर्थ एक साथ यानी टुगेदर तथा म्यूनिस का अर्थ होता है सेवा करना।
यानी टू सर्व। अतः समुदाय का शाब्दिक अर्थ है एक साथ सेवा करना। ठीक है, तो समुदाय का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? एक साथ सेवा करना। समुदाय व्यक्तियों का वह समूह है जिसमें उनका सामान्य जीवन व्यतीत होता है। समुदाय के निर्माण के लिए निश्चित भूभाग तथा इसमें रहने वाले व्यक्तियों में सामुदायिक भावना होना अनिवार्य है। I think आपको समझ समझ में आ गया होगा समुदाय का क्या अर्थ होता है। तो समुदाय क्या है कि ये अंग्रेजी भाषा के कम्युनिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है, जो लेटिन भाषा और कोम शब्द का अर्थ होता है एक साथ यानी टुगेदर, और म्यूनिस का अर्थ होता है सेवा करना। इस तरह से कम्युनिटी शब्द का अर्थ हो गया एक साथ सेवा करना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा समुदाय की परिभाषा, यानी समुदाय की कौन कौन सी परिभाषाएं हैं। तो सबसे पहले है बोगार्ड्स के अनुसार। बोगार्ड की डेफिनेशन बहुत बार पूछी जाती है, यानी बोगार्ड्स क्या कह रहे हैं समुदाय के बारे में कि समुदाय एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसमें कुछ अंशों तक हम की भावना होती है तथा जो एक निश्चित क्षेत्र में निवास करता है। तो जितनी भी डेफिनेशंस होती है वो एज it is लिखी जाती है। तो समुदाय एक ऐसा समूह है, एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसके बहुत सारे अंश होते हैं और इन अंशों के अंदर हम की भावना होती है, यानी कि हम एक दूसरे को जो है सपोर्ट करने की भावना होती है, हम की भावना होती है, जो एक निश्चित क्षेत्र में निवास करता है। उसके बाद डेविस महोदय क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि समुदाय सबसे छोटा वह क्षेत्रीय समूह है जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आ सकते हैं। ऑगबर्न और निमकोफ क्या कह रहे हैं कि किसी सीमित क्षेत्र के अंदर रहने वाले सामाजिक जीवन के संगठन, संपूर्ण संगठन को समुदाय कहा जाता है। I think आपको समझ में आ गया होगा। अब समझ लेते हैं सामुदायिक भावना का क्या मतलब है। सामुदायिक भावना किसे कहते हैं? अभी तक हमने पढ़ा समुदाय का अर्थ क्या होता है, समुदाय की डेफिनेशंस क्या होती हैं। अब हम पढ़ लेते हैं सामुदायिक भावना आखिर किसे कहा जाता है। यानी सामुदायिक भावना यानी कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की अनुपस्थिति में समुदाय की कल्पना ही नहीं की जा सकती। ठीक है, भावना, सामुदायिक भावना को हम की भावना यानी कि we feeling भी कहा जाता है। सामुदायिक भावना क्या हो गई यानी कि एक समाज के अंदर बहुत सारे लोग रह रहे हैं और वो मिलकर किसी भी कार्य को एक मनोस्थिति से करते हैं, तो वहाँ पर we feeling यानी कि हम की भावना कही जाती है। इस भावना का जन्म होने के कारण एक निश्चित क्षेत्र सदस्यों के कार्य करने का सामान्य ढंग तथा प्रत्येक सदस्य का एक दूसरे के दुख व सुख में परिचित हो जाना है। दूसरे की खुशी उनकी खुशी वह दूसरे का दुख उनका स्वयं का दुख होता है। वे अनुभव करते हैं कि हम एक हैं। वस्तुतः यह एक ऐसी भावना है जो समुदाय से दूर चले जाने के बाद भी बनी रहती है। ठीक है ना, सामुदायिक भावना के अंदर हर एक व्यक्ति एक दूसरे व्यक्ति से जुड़कर रहता है, उसकी जो फीलिंग है उनकी कदर करता है और सुख दुख में जो व्यक्ति एक दूसरे का साथ देता है उसे ही सामुदायिक भावना कहा जाता है। यानी मिलजुल कर रहना और मिलजुल कर अपने सुख को निर्वाह करना सामुदायिक भावना के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कार्य शिक्षा के संदर्भ में समुदाय की क्या भूमिका है, यानी कि समुदाय की भूमिका। कार्य शिक्षा को कराने के लिए समुदाय बहुत बड़ा एक रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले करता है, क्योंकि जब तक समुदाय नहीं होगा, जब तक समुदाय नहीं होगा तब तक ये वाली जो शिक्षा है, जो गांधी जी के द्वारा तैयार की हुई कार्य शिक्षा है, ये बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो इसलिए इसमें कार्य के लिए समुदाय का, कार्य शिक्षा के लिए समुदाय का बहुत बड़ा रोल होता है। तो क्या भूमिका है उसके कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पर डाले हैं, आप देखेंगे कि सबसे पहला है बच्चे को रोज़ समय पर शाला यानी कि कार्यशाला। शाला का मतलब यहाँ पर कार्यशाला है, यानी कि जहाँ पर बच्चे का एडमिशन जिस स्कूल में कराया गया है और जिस स्कूल में उसको इस तरह के कामों के लिए भी इन्वॉल्व किया गया है वहाँ पर उसे भेजने की बात की जा रही है। यानी बच्चे को रोज़ समय पर शाला भेजें, यानी कार्यशाला भेजें। बच्चे की शाला में नियमितता का ध्यान रखें, यानी ये ध्यान रखें, समुदाय को ये ध्यान रखना होगा। समुदाय के अंदर कौन-कौन आ जाता है, घर आ जाता है, परिवार आ जाता है, आस पड़ोस आ जाता है, सोसाइटी जिस माहौल में, जिस समाज में वो रह रहा है, ये सारा जो है, ये सारा हमारा समुदाय होता है। तो इसके अंदर सबसे पहला जो रोल है वो परिवार का होगा, घर का होगा। तो इसमें जब बच्चा बहुत छोटा है तो उस समय घर और परिवार का रोल जो है बड़ा हो जाता है और वो ही इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि उनका बच्चा समय से पढ़ रहा है या समय से जो कार्यशाला में जिसमें भी, जिस भी एक एक्टिविटी में उन्होंने उसे इन्वॉल्व करा रखा है, क्या वो डेली वहाँ जा रहा है या नहीं जा रहा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक दिन गया चार दिन बंक कर दिया, तो उससे रेगुलरिटी ख़राब हो जाती है, रेगुलर नहीं रह पाता और जिससे इंटरेस्ट भी बच्चे का उस लाइन से हट जाता है। तो इसलिए समाज की ये बहुत बड़ी ड्यूटी होती है कि वो इस चीज़ का ध्यान रखें कि उनका बच्चा रेगुलर नियमित रूप से वहाँ पर कार्यशाला में अपने कार्य को सीखने के लिए जा रहा है नहीं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है शिक्षण में शिक्षा, शाला में शिक्षण प्रक्रिया पर नज़र रखने के लिए भागीदारी बढ़ाएं। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखें कि आपका बच्चा जो है क्या सीख रहा है और बीच-बीच में एक दो बार जाकर अपने बच्चे को टीचर से पूछ लें, पीटीएम कर लें, टीचर से बात कर लें उसके बारे में कि कितना सीख रहा है, क्या रिस्पॉन्स है। तो इस चीज़ के बारे में यदि पेरेंट जो है वो थोड़े ज़्यादा एक्टिव रहते हैं तो उससे टीचर्स को भी रहता है कि यस ये पेरेंट जो है ये ज़्यादा एक्टिव हैं तो इनके बच्चे पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। या फिर जो बच्चा है उसके अंदर भी एक तरह का डर रहता है कि पेरेंट जो है आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं। तो यहाँ पर कार्य शिक्षा से संबंध में इस चीज़ को आप रेगुलर लाइफ में भी देखते होंगे कि जो हमारे साथ होता है, जो हम लोग बच्चों को सिखाने के लिए कभी डरा कर और कभी जो है प्यार से, दोनों तरह से उन्हें सिखाने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आ जाएगा आपका कार्य शिक्षण, कार्य शिक्षा में संबंधित गतिविधियों के चयन में के संबंध में सुझाव दे। यानी यहाँ पर कम्युनिटी यानी कि जो पेरेंट है, जो टीचर है, जो उसके साथ साथ जो समाज है, उसका क्या रोल हो जाता है कि कार्य शिक्षा यानी कि जिस कार्य की वो शिक्षा ले रहा है उससे संबंधित जो गतिविधि है उसके संबंध में उसे सुझाव दें, उस जो चुनाव उसे करना है उसको सही से गाइडेंस दें कि आपके लिए क्या ज़्यादा बेहतर होगा। सबसे पहले उसके मन की जाने कि उसका जो इंटरेस्ट है वो किस एरिया में है, then उसके बाद उसको उसके संबंध में उसको सुझाव दें। नेक्स्ट आ जाएगा समय सारणी में कार्य शिक्षा का समय और उसकी आवश्यकता पर अपनी राय दें। जो भी समय सारणी है और जो उसका समय है, कार्य शिक्षा का जो समय है, उसकी जैसी नीड है उसके आधार पर अपनी राय दे। नेक्स्ट आ जाएगा कार्य शिक्षा प्रयोगशाला का गठन करने के लिए सक्रिय रूप से योगदान करें, जैसे कार्य शिक्षा के लिए सामग्री और उपकरणों में क्रय विक्रय में भागीदार बने, उनके रखरखाव के बारे में सुझाव दें। तो ये सारी जो नीड है ये समाज के द्वारा ही पूरी होती है, जिसमें कार्य जब ये काम शुरू होता है तो उसके लिए जो उसका गठन होगा उसमें भी आपको योगदान देने की ज़रूरत है। उसमें जो सामग्री और उपकरण चाहिए उनके क्रय विक्रय में जो भागीदार यानी कि जो बच्चे चीज़ें बनाएंगे उन बनाने के लिए जो कच्चा माल आएगा वो उसके लिए उसके लिए भी आपको तैयार रहना होगा, और जो उसके बाद जो वो माल बिकेगा उसके लिए भी समाज को भागीदारी दिखानी पड़ेगी। जब वो भागीदारी दिखाएगा, जब उसके बच्चे का सामान बेचे बिकेगा या जो भी वो चीज़ बना रहा है, जिस चीज़ को भी वो जो हाथ से कार्य कर रहा है, उससे उस बच्चे का मोटिवेशन बढ़ेगा और उसको जो श्रम है, जो काम करने की एक हैबिट है, वो डेवलप होगी। तो इसके लिए क्या है कि जो पेरेंट है, जो समाज है, जो सोसाइटी है, उनको उसके क्रय विक्रय में भागीदार बनना होगा और उनके रखरखाव के बारे में भी छात्रों को, स्कूल को, एडमिनिस्ट्रेशन को और कार्यशाला को, सभी को सुझाव देने चाहिए। नेक्स्ट आ जाएगा आपका गतिविधियों की प्रदर्शनी में सहयोग दें, विद्यार्थियों के आकलन एवं मूल्यांकन में सक्रिय भागीदारी निभाएं। नेक्स्ट यानी कि उपरोक्त क्षेत्रों के अलावा ये ये कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट पॉइंट है समुदाय में सीखने के क्या उद्देश्य होते हैं। हमारे सारे पॉइंट डन हो गए, लास्ट पॉइंट बचा है हमारा कि समुदाय में सीखने के कौन-कौन से उद्देश्य हैं। तो सीखने के उद्देश्य, देखिए समुदाय के अंदर जो सीखने के कुछ मेन उद्देश्य होते हैं, इसमें सीखने के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। सबसे पहले समुदाय की अवधारणा की समझ विकसित करना। जो सीखने का उद्देश्य है उसमें यह है कि समुदाय की जो अवधारणा है उसकी जो समझ है वो विकसित करना समुदाय में कार्यशाला के सीखने का एक उद्देश्य है। समुदाय में के सहयोग तथा उनके महत्व की व्याख्या करना, समुदाय में उपलब्ध संसाधनों की पहचान करना, समुदाय के संसाधनों के उपयोग की रणनीति बनाना, ऐसी विधियां जो बालकों यानी पालकों पालकों यानी कि पेरेंट को कार्य शिक्षा के महत्व से परिचित करा सके, उनको लागू करना। तो ये सारे जो हैं जितने भी समुदाय हैं उनके उद्देश्य होते हैं सीखने के लिए, यानी जो भी चीज़ हमें सिखाई जा रही है उस सिखाने के लिए समुदाय में कार्यशाला से संबंधित कुछ उद्देश्य होते हैं। वही जो उद्देश्य यहाँ मैंने आपको गिनाए हैं ये सब वही हैं। ओके स्टूडेंट, सारे नोट्स जो हैं कंप्लीट हो चुके हैं। यूनिट थर्ड का ये पार्ट वन था। यूनिट यूनिट थर्ड हमारी स्टार्ट हो चुकी है आज, जिसमें आज हमने समुदाय के बारे में पढ़ा, समुदाय का अर्थ, उसकी परिभाषाएं, सामुदायिक भावना क्या है, ठीक है, जो कार्य शिक्षा में समुदाय की भूमिका क्या है और उसके अलावा सीखने में उसके उद्देश्य क्या है। तो ये सारे पॉइंट आज हमने किए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। और सभी से कहना चाहूँगी जो भी स्टूडेंट सबसे पहले जो इस चैनल पर नया है, आज पहली बार आया है, उसके लिए कि वो अगर उसे वीडियो अच्छी लगी है और उसके लिए यूज़फुल हुई है तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए। उसके साथ साथ जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं जो स्टार्टिंग से इसे देखते हैं वो चैनल को, ये वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।